परिचर क्या हुआ जैक? तुम इतने गंभीर क्यों दिखाई दे रहे हो? आज अहमदाबाद में भारत और पाकिस्तान के बीज क्रिकेट मैच है और मैं वहाँ सजीव मैच देखने जाना चाहता हूँ लेकिन मेरे माता पिता इसकी अनुमती नहीं दे रहे हैं तो मैं इसे कैसे देख सकता हूँ? अच्छा जैक तुम अपने घर में बैठ कर इसे टीवी पर सजीव देख सकते हो दोस्तों हम जानते हैं कि संचार के विभिन साधनों, टेलिविजन, समाचार पत्र और इंटरनेट ने दुनिया को छोटा बना दिया है इसी लिए आईए हम संचार के साधनों के बारे में विस्तार से कुछ और जानकारी प्राप्त करें आओ सीखें समाचार पत्र को समझना पत्र और टेलिग्राम के बारे में बताना रेडियो और टेलिविजन के बारे में जानना टेलिफोन, पेजर और मुबाइल फोन के बारे में बता पाना, टेलेक्स, फैक्स, इंटरनेट और इमेल के बारे में जानना. समाचार पत्र नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आम तोर पर हम देखते हैं कि हमारे घरों में नियमित समाचार पत्र आता है, लेकिन इसका उप्योग क्या है? वास्तव में इसके माध्यम से कागस पर छपे शब्दों और चित्रों के माध्यम से दुनिया के बारे में सूचना प्राप्त करते हैं इसके कई भाग होते हैं जैसे राश्ट्रिय, अंतरराश्ट्रिय, खेल, व्यापार की खबरें और मौसम का हाल हम जानते हैं कि इसमें आपके लिए भी एक खास भाग होता है, जिसमें कहानिया, कविताएं, चुटकुले और पहेलिया प्रकाशित होती हैं। पत्र आईए अब संचार के एक दूसरे साधन पत्र के बारे में जानें। इस मुद्रित रेखा के नीचे ना लिखें। आप जानते हैं कि पत्र संबाद का लिखित माध्यम होता है। साधारनता इसका प्रयोग दुनिया के किसी भी स्तान में रहने वाले लोगों के बीच सूचना के आदान प्रदान के लिए होता है। अंतरदेशिय पत्र, हवाईतार और पोस्ट कार्ड पत्र के विभिन प्रकार हैं। आईए इनके बारे में विस्तार से जानें। पत्रों के प्रकार। आईए अंतरदेशिय पत्रों से शुरू करते हैं। अंतरदेशिय पत्र, एक हलके नीले रंग का डाक टिकिट लगा कागज होता है, जिसमें संदेश लिखा जाता है, और इसे एक खास तरीके से मोडा जाता है। आईए, अब हवाईतार के बारे में जानें। हवाईतार भी एक प्रकार का अंतरदेशिय पत्र होता है, जिसे हवाई जहाज से भेजा जाता है। अन्य प्रकार के पत्रों को पोस्ट कार्ड कहते हैं। पोस्ट कार्ड एक पीले रंग के कागस पर लिख कर सूचनाओं के आदान प्रदान का माध्यम होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ पत्र हमारे पास बहुत शीग्रता से पहुचते हैं। इन्हें टेलिग्राम कहते हैं। टेलिग्राम भी संचार का एक साधन होता है। टेलिग्राम में संक्षिप्त संदेश होता है, जिसे किसी दूर के स्थान पर शीगृता से भेजा जा सकता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि टेलिग्राम के द्वारा बहुत छोटे संदेश भेजे जाते हैं और लोगों को उनके शब्दों के हिसाब से हर शब्द के पैसे देने पढ़ते हैं। रेडियो और टेलिविजन लेकिन क्या आपने उन लोगों के बारे में सोचा है जो पढ़ नहीं सकते। फिर वे दुनिया से कैसे जुड़ते हैं। जो लोग पढ़ना नहीं जानते वो रेडियो और टेलिविजन के माध्यम से दुनिया के ब हम रेडियो पर समाचार और अन्य दूसरे कारिक्रम जैसे की गीत सुन सकते हैं। दूसरी तरफ टेलिविजिन संचार का एक श्रव्य दृष्य माध्यम है। ऐसा माध्यम जिससे हम दुनिया में होने वाली घटनाओं को देख और सुन सकते हैं। घर पर बैठे बैठे ही हम टेलिविजन पर गीत, फिल्मे, समाचार, शिक्षाप्रदकारिक्रम और खेल देख सकते हैं। टेलिफोन आईए अब हम संचार के एक अन्य संचार माध्यम टेलिफोन की तरफ बढ़ें। वास्तव में टेलिफोन का प्रयोग टेलिफोन के तारों की सहायता से संदेश के आदान-प्रदान के लिए किया जाता है। यह हमें दुनिया के किसी स्थान पर बैठे हुए व्यक्ति से बात करने में मदद करता है। दिन प्रत दिन तक्नीकी में होने वाले विकास के साथ टेलिफोन का स्थान पहले पेजर ने लिया और उसके बाद मोबाइल फोन ने। आईए अब इनके बारे में और जाने। पेजर और मोबाइल फोन पेजर एक यंत्र होता है जो आने वाले सतर्कता संदेश और या संक्षिप्त संदेश को ग्रहन करता है यह यंत्र उन लोगों के लिए उप्योगी है जिन्हें किसी के टेलिफोन कॉल आने की उम्मीद हो और वो कॉल लेने के लिए या ततकाल वापस कॉल करने के लिए टेलिफोन यंत्र के पास उपलब्ध ना हो लेकिन जल्दी ही मोबाइल फोन बाजार में आ गया और ज्जादा बहतर तक्नीक होने के कारण उसने पेजर का स्थान ले लिया Mobile phone की सहायता से हम कहीं भी स्थित व्यक्ति से बात कर सकते हैं और उसे संदेश भी भेज सकते हैं इन phone को telephone की तारों की जरुरत नहीं होती इसलिए इन्हे लेकर हम हर जगह जा सकते हैं Telex Telex एक अन्य संचार माध्यम है जो टेली प्रिंटर की सहायता से मुद्रित संचार की सुविधा उपलब्ध कराता है टेली प्रिंटर ऐसे यंत्र होते हैं जो एक दूसरे से केबल संजाल से जुड़े होते हैं इस यंत्र में संदेश का टंकन करने के लिए एक कुझी पटल होता है एक तरफ की मशीन पर संदेश टंकित किया जाता है और दूसरे तरफ के यंत्र पर टंकित होता है प्राप्त करता एक कागस पर मुद्रित संदेश को पा सकता है लेकिन ये सब संचार के सामान्य साधन है आईए अब संचार के कुछ आधुनिक साधनों पर नजर डालते है Facts और Internet संचार का पहला आधुनिक साधन प्रतिकृती या Facts है वास्तव में यह एक electronic यंत्र है जो पत्र, आकृती और रेखा चित्र को हस्त लिखित या मुद्रित रूप में तत्काल भेजता है क्या आप जानते हैं कि Facts मशीन कैसे काम करती है टेलिफोन के तारों के प्रयोग से Facts मशीन किसी दस्तावेज की हूबहू प्रति को प्राप्ट करता मशीन तक भेजती है electronic mail या पत्र, जिनका लोगप्रिय नाम इमेल है, भी संचार का आधुनिक साधन है यह कार्यालेओं में लोगप्रिय है यह computer और internet के माध्यम से टंकित संदेश भेजने का आधुनिक या विकसित तरीका है यह संदेश को सचमुझ ही बहुत तेजी से भेजते हैं करीब कुछ ही सेकिंड के अंदर internet की सहायता से होने वाले voice chat और video chat भी संचार के आधुनिक साधन है हमने क्या चर्चा की समाचार पत्र हमें कागस पर मुद्रित शब्द और चित्र के माध्यम से सूचना देता है पत्र कलम की सहायता से कागस पर लिखा संदेश होता है अंतरदेशीय पत्र, हवाईतार और पोस्ट कार्ड विभिन प्रकार के पत्र होते हैं टेलिविजन हमें दुनिया को देखने और सुनने में सहायता करता है टेलिफोन और मुबाइल फोन से हम दुनिया में किसी भी स्थान पर स्थित व्यक्ती से बात कर सकते हैं टेलिफोन की तारों के माध्यम से भेजे गए टंकित या लिखित संदेश को कतिकृती या फैक्स कहते हैं कम्प्यूटर और इंटरनेट के माध्यम से भेजे गए टंकित संदेश को ई-मेल कहते हैं